नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
प्रवासी श्रमिकों के लिए बनेगी ठोस नीति। झारखंड मंत्रालय स्थित सभागार में सीएम hemant Soren ने एसआरएमआई का शुभारंभ किया। इस मौके पर सीएम ने कहा कि जीवन के बेहतरी के लिए गरीब, मजदूर, किसान, नौजवान, हम आप सभी लोग माइग्रेट करते हैं। झारखंड से भी रोजगार के लिए बड़े पैमाने पर श्रमिकों का दूसरे राज्यों एवं देशों में पलायन होता है। इसके बावजूद आज तक प्रवासी श्रमिकों के सुरक्षित और जवाबदेह पलायन के लिए कोई ठोस नीति अथवा व्यवस्था नहीं बनाई गई है। बता दें, सीएम श्री सोरेन ने कहा कि वर्तमान राज्य सरकार का प्रयास है कि झारखंड से जो भी श्रमिक भाई एवं अन्य लोग रोजगार की तलाश में दूसरे राज्य या अन्य देशों में जाते हैं, उनका हम पूरा डाटाबेस तैयार कर सके और नीति के तहत उन्हें विपत्ति के समय मदद पहुंचा सके। 26 जनवरी तक झारखंड में शत प्रतिशत टीकाकरण के लिए शुरू होने जा रहा महाअभियान। मुख्यमंत्री hemant Soren 26 जनवरी को गणतंत्र दिवस के अवसर पर राज्य में कोरोना का शत प्रतिशत टीकाकरण होने की घोषणा करना चाहते हैं। इसे लेकर उन्होंने शत प्रतिशत टीकाकरण का लक्ष्य भी दिया है। बता दें, स्वास्थ्य विभाग ने मुख्यमंत्री द्वारा दिए गए लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए जहां कोविड टीका महाअभियान चलाने का निर्णय लिया है, वहीं इसके लिए नई कार्ययोजना तैयार की गई है। विभाग के अपर मुख्य सचिव अरुण कुमार सिंह ने सभी उपायुक्त को पत्र भेजकर टीका महाअभियान चलाने तथा कार्य योजना के तहत कोरोना टीकाकरण करने को कहा है, ताकि 15 जनवरी तक ही शत प्रतिशत टीकाकरण का लक्ष्य पूरा हो जाए। झारखंड में साढ़े तेरह लाख सरकारी स्कूलों में बच्चों का नहीं खुला बैंक खाता। केंद्र व राज्य सरकार ने शिक्षा योजनाओं में गड़बड़ी का फर्जीवाड़ा रोकने के लिए डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर को अनिवार्य किया है। राज्य में पोशाक, छात्रवृत्ति आदि की भी राशि डीबीटी के माध्यम से बच्चों के खाते में जाती है, लेकिन बड़ी संख्या में बच्चों के बैंक खाता नहीं खुल पाने से इसमें परेशानी होती है। या तो बच्चे योजनाओं का लाभ लेने से वंचित हो जाते हैं या फिर लाभ देने के लिए अन्य विकल्पों को अपनाना पड़ता है, जिसमें भ्रष्टाचार की पूरी संभावनाएं बनी रहती है। बता दें, शिक्षा विभाग के आंकड़े के अनुसार 45 लाख नामांकित बच्चों में से लगभग साढ़े तेरह लाख बच्चों का अभी तक बैंक खाता नहीं खुल पाया है। दो लाख का इनामी पीएलएफआई का एरिया कमांडर मंगरा ढेर। पश्चिमी सिंहभूम के पोड़ाहाट जंगल में सुरक्षा बलों के साथ मुठभेड़ में दो लाख का इनामी उग्रवादी पीएलएफआई का एरिया कमांडर मंगरा ढेर हो गया। बता दें, गुरुवार तड़के हुई मुठभेड़ के बाद एसपी अजय लिंडा समेत पुलिस और सीआरपीएफ के आला अधिकारी मौके पर पहुंचे और आसपास के इलाकों में सर्च ऑपरेशन शुरू हो गया। वहीं मजिस्ट्रेट की मौजूदगी में शव को कब्जे में कर पुलिस आगे की कार्रवाई जुटी है।
राष्ट्रीय कुश्ती प्रतियोगिता में झारखंड के पहलवानों को दो रजत। नेशनल अंडर पंद्रह कुश्ती प्रतियोगिता के दूसरे दिन गुरुवार को दिल्ली के पहलवानों का दबदबा रहा। बता दें, दूसरे दिन ग्यारह स्वर्ण पदकों का फैसला हुआ। इसमें से चार स्वर्ण पर दिल्ली के पहलवानों ने कब्जा किया। हरियाणा व महाराष्ट्र के पहलवानों ने दो दो, मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश व चंडीगढ़ के पहलवानों ने एक एक स्वर्ण पर कब्जा जमाया। वहीं झारखंड की झोली में दो रजत पदक आए हैं। मंत्री बन्ना गुप्ता के खिलाफ अवमानना का नोटिस। अमूमन सरकारी अधिकारियों के खिलाफ विधानसभा की अवमानना से जुड़ी शिकायतें आती है, लेकिन झारखंड विधानसभा में राज्य सरकार के मंत्री बन्ना गुप्ता ही अवमानना नोटिस की जद में आ सकते हैं। बता दें, पहली बार किसी मंत्री के खिलाफ अवमानना का नोटिस विधानसभा अध्यक्ष को दिया गया है। जमशेदपुर पूर्वी के विधायक सरजू राय ने मंत्री के खिलाफ अवमानना की कार्रवाई करने को लेकर विधानसभा अध्यक्ष रविंद्रनाथ महतो को पत्र लिखा है। इसमें उन्होंने विधानसभा के पिछले सत्र में उठाए गए प्रश्न को लेकर मंत्री बन्ना गुप्ता पर भ्रामक उत्तर देकर सदन को गुमराह करने और दोष सिद्ध अधिकारी का बचाव करने का आरोप लगाया है। आज बैंक बंद रहेंगे। बैंकों के निजीकरण के खिलाफ बैंक यूनियनों ने 17 दिसंबर को हड़ताल की घोषणा की है। इस कारण 3000 बैंक शाखाओं में ताले लटके रहेंगे। इसमें राज्य के चौबीस हज़ार सात सौ अंठावन कर्मचारी और अधिकारी शामिल होंगे। बता दें, हड़ताल की पूर्व संध्या पर United Forum of Bank Unions ने संयुक्त रूप से प्रेस कॉन्फ्रेंस कर इस मुद्दे पर जनता से सहयोग की अपील की है। उन्होंने कहा है कि निजीकरण के बहाने केंद्र सरकार अपनी नीतियां बैंकिंग प्रणाली पर थोप रही है, जबकि हाल ही में कई निजी बैंक डूब चुके हैं। बीजेपी के 28 नेताओं की हो सकती है गिरफ्तारी। रांची के सांसद संजय सेठ, मेयर आशा लकड़ा, भाजपा महिला मोर्चा की प्रदेश अध्यक्ष आरती कुजूर सहित भाजपा से जुड़े 28 लोगों पर लगे आरोपों को रांची पुलिस ने जांच में सही पाया है। बता दें, सभी पर 8 सितंबर को भाजपा की विधानसभा मार्च में प्रशासनिक कार्यों में बाधा पहुंचाने और पुलिस हवलदार का हथियार छीनने का प्रयास सहित अन्य आरोप लगे हैं। मामले में धुरवा थाने की पुलिस ने रांची के सिविल कोर्ट में सांसद व मेयर सहित अन्य की गिरफ्तारी को लेकर बुधवार को आवेदन दिया है। कोर्ट से आदेश मिलने के बाद पुलिस आगे की प्रक्रिया पूरी कर कार्रवाई करेगी। कोडरमा थर्मल पावर प्लांट में भीषण हादसे के बाद मजदूरों ने जमकर किया हंगामा। कोडरमा थर्मल पावर प्लांट में मेंटेनेंस कार्य करा रही SR turbo private company limited में पाइपलाइन फिटर के रूप में कार्यरत पतरातू निवासी कलेंदर सिंह का शव जयनगर पुलिस जबरन उसके पैतृक आवास पतरातू भेज दिया।
पुलिस के जबरन शव को भेजने के बाद कोडरमा थर्मल पावर प्लांट के विभिन्न कंपनियों में कार्यरत मजदूर गुरुवार को अहले सुबह से प्लांट का मुख्य गेट को जाम कर दिया और मुआवजे की मांग कर रहे हैं। बता दें, एक टू के जिला संयोजक विजय पासवान के नेतृत्व में मजदूर एक नंबर गेट पर धरना दिए हुए हैं। झारखंड में कोरोना के 16 नए केस मिले हैं, जबकि 11 मरीज स्वस्थ भी हुए हैं। झारखंड में कोरोना के कुल एक्टिव केस की संख्या 130 है। भारत में सात हज़ार नौ सौ चौहत्तर नए केस मिले हैं, जबकि सात हज़ार नौ सौ अड़तालीस मरीज स्वस्थ भी हुए हैं। भारत में कुल एक्टिव केस की संख्या सतासी हज़ार दो सौ सात है।